हेलो एवरीवन मैं पुजा चोधरी खुशी मेक ओवर से वेलकम टू माई चैनल तो आज मैं आपके साथ में डीप यू शेप की कटिंग शेयर करने वाली हूँ मैंने पहले भी अपने चैनल पर यू शेप की कटिंग डाली हूई है बट डीप यू शेप मैंने नहीं डाली थी अभी तक तो आप लोग देख सकते हैं यह 12-13 साल की बच्ची हैं और इनके बाल जो हैं वो काफी अच्छे हैं काफी लंबे हैं बट क्योंकि आजकल गर्मी ब बहुत अच्छे से कोम करिए बालों को थोड़ा गीला करिए अगर आपका मन है गीला करने का तो करिए नई तो कुछ लोग बिल्कुल सूखे में भी कटिंग करते हैं तो वह आपके उपर है कि आप किस तरीके से कटिंग करें तो आप देख सकते हैं कि इन्होंने गीले ही थी उन्होंने बताया कि इतनी लेंथ निकाल दीजे तो उतनी लेंथ निकालने के बाद में हम लोगों ने यू शेप इनको दे दी आप लोग दे सकते हैं बहुत सिंपल होता है यू शेप देना बहुत बिल्कुल भी हाड नहीं होता है और पहले ये रफली यू शेप दी ह अब इसके बाद में हम इसको बहुत अच्छे से मिलाएंगे तो इस टाइम पर हमने वो बाल काट दी है जो एस्टरा बाल था अब आप लोग देख सकते हैं इनका सेंटर पार्टिंग से हमने ये कटिंग की है इस टाइम पर बिल्कुल परफेक्ट लग रही है लेकिन फिर भी हमें ये बहुत अच्छे से मिलानी है तो अब आप लोग देख सकते हैं साइट से बाल पकड़िए और एक गाइडलाइन तियार कर लीजिए और उसके बाद में फिंगर के बीच में फसा फसा के बालों को छोटे छोटे शक्षन लीजिए और फिंगर के बीच में उसको फसाईए और उसके बाद उनको उस गाइडलाइन के साथ मिलाते चले जाएए गाइडलाइन क्या होता है वो भी मैंने पहले काफी वीडियो में आप लोग को बताया हुआ है कि हम पहले जो पहला जो कट मारते हैं उसको हम यह सोच के मारें कि अब इसी से हमें पूरी कटिंग को मिलाते चले जाना है तो अब आप लोग देख सकते हैं यह चोटे चोटे पार्ट बना रही है और उसके बाद में उसी गाइडलाइन से बालो को मिलाती चली जारी है तो इस तरही के से कटिंग करना बहुत easy होता है और मेरे पालर पर मेरा जो पालर का staff है वो ही कटिंग करता है मैं भी करती हूँ बढ़ लोग जड़ा करते हैं तो मुझे बहुत अच्छा लगता है आप लोग के साथ में उन लोगों का काम शेयर करना क्योंकि देखिए पालर पे अगर आपने स्टाफ रखा है तो उनका काम अच्छा होना बहुत जरूरी है और मेरे पालर का जितना भी स्टाफ है वो काम बहुत अच्छा करता है तो आप लोग देख सकते हैं और मैं बहुत ही easy method में सब लोगों को यह चीजे दिखाती हूं समझाती हूं और सिखाती हूं क्योंकि मेरे पालर पे जितने भी बच्चे हैं वो सब मेरे ही हाथ के सीखे हुए बच्चे हैं और फिर मैं उन लोगों को जोब पर रख लेती हूं पहले मैं लोगों पूरी ट्रेनिंग देती हूं उसके बाद जो भी जोब करना चाहता है उसको जोब पर रखते हैं हम लोग जिसका भी काम मुझे बहुत बेस्ट लगता है तो आप लोग देख सकते हैं इस तरीके से ही हम लोग देखेगे यह गाइडलाइन हम लोग ने तयार कर ली आगे से कि हमें इतना बाल रखना है और उसके बाद में इसी गाइडलाइन को हम लोग फोलो करते चले जाएंगे तो यह चीज बहुत जरूरी है हम लोगों को आना कटिंग इतनी ज्यादा हाड नहीं होती है यू शेप स्ट्रेट कटिंग यह सब चीजे बिल्कुल भी हाड नहीं होती है बट क्या होता है इनको समझाने का जो तर इसमें यूज ना करूं कि आप लोगों को वर्ड समंझ में ना है कि मतलब मैं क्या बोल गई पता नहीं चला तो मैं बहुत सिंपल लेंगेज यूज करती हूं और बहुत ही सिंपल तरीके से कटिंग करवाती हूं बच्चों से और मेरे पालर पर जितना भी काम होता है वह सिंपली होता है और बहुत ही फिनिशिंग के साथ होता है और बहुत ही साफ सुत्रे तरीके से होता है तो आप लोग देख सकते हैं हम लोग बाते करते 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 कटिंग इनकी बिल्कुल और हम लोगों ने जैसे मिलानी स्टार्ट की थी उससे हम पूरी कटिंग को अच्छे से से कर सकते हैं कहीं से अगर कोई उंचा नीचा बाल आपको लग रहा है तो आप उसको बहुत अच्छे से कट कर सकते हैं क्योंकि डीप यू शेप जो होती है उसमें बहुत ही सफाई की जरूत होती है बहुत ही टेक्निक की जरूत होती है तो आप लोग देख सकते प्राइब को दो करें जरा ना बूलें और जबी सब्सक्राइब करें तो प्लीज बेल आइकन को जुरूर प्रेस करें ताकि आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आप लोग को टाम पे पे मिलें तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में तिल देन बाई बाई